Hello everyone, welcome to the study hub. I hope आप सब अच्छे से होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक Indian Geography के अंदर होगा। इसके अंदर हम लोग इंडिया की जो स्टेट्स हैं इनके बारे में पढ़ेंगे, जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं इनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में। तो इनमें सबसे पहले नाम आता है पाकिस्तान का। सबसे पहले का ये मतलब नहीं कि कोई सीक्वेंस से पहले पाकिस्तान ही पढ़ना है, ये मैं बता रहा हूँ कि मैंने यहाँ पे लिस्ट में पाकिस्तान लिखा है क्योंकि सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड पाकिस्तान और चाइना ही रहते हैं। अब अगर बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के साथ इंडिया कौन-कौन सी जगहों पे बॉर्डर टच करता है वो देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैप में देख लीजिए, ये पाकिस्तान है और कौन-कौन सी जगहें इंडिया की हैं जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर कर रही हैं। तो सबसे पहले तो दो यूनियन टेरिटरीज, एक लद्दाख, एक जम्मू एंड कश्मीर, ये दो टच करती हैं। उसके बाद नीचे उतरते पंजाब आएगा, राजस्थान आएगा और उसके बाद गुजरात आएगा। तो ये लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, ये सब जगहें हैं जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर टच करती हैं। ओके, तो जम्मू एंड कश्मीर सबसे ऊपर, उसके बाद लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। ये क्लियर है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर क्या याद रखना है कि इन जगहों के साथ कौन से बॉर्डर हैं, उन बॉर्डर्स के नाम क्या है। जैसे वाघा बॉर्डर, मैं इंपॉर्टेंट बॉर्डर्स की बात कर रहा हूँ। अभी हमने देखा पंजाब टच करता है पाकिस्तान के साथ, तो पंजाब का वाघा बॉर्डर ये पाकिस्तान के साथ टच करता है। ओके, इसके अलावा राजस्थान में लोंगेवाला, ओके, देखो अगर आपने बॉर्डर मूवी देखी उसके अंदर वो लोंगेवाला पोस्ट दिखाई है बॉर्डर मूवी के अंदर, तो वो कौन सी है? वो लोंगेवाला पोस्ट की वहाँ पे बात हो रही जहाँ पर जंग हुई थी, तो राजस्थान के अंदर। इसी तरह से रण ऑफ कच्छ गुजरात के अंदर, ये भी पाकिस्तान के साथ टच करता है। ओके, तो ये वाघा बॉर्डर अगर आप अमृतसर साइड चले गए हैं तो वहाँ पे परेड के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है वाघा बॉर्डर। तो ये वाघा बॉर्डर, ये लोंगेवाला, ये रण ऑफ कच्छ, ये सब पाकिस्तान के साथ टच करते हैं। ओके, तो काइंड ऑफ एंट्री पॉइंट्स भी आप इनको कह सकते हैं। ओके, अब पाकिस्तान हो गया, और उसके अलावा आपको ये भी याद रखना है कि कौन सी बॉर्डर लाइंस हैं, इन लाइंस के नाम क्या हैं। जैसे कि रेड क्लिफ, तो रेड क्लिफ जो है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसका नाम है। ठीक है, अब बात करते हैं अफगानिस्तान के साथ। अफगानिस्तान की अगर मैं बात करूं तो यहाँ मैप पे देख लीजिए, ये ऊपर वाला एरिया, ये वाला एरिया दिख रहा थोड़ा सा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर देख लीजिए ये थोड़ा सा, ठीक है, ये वाला है एरिया। ओके, तो ये टच करता है अफगानिस्तान के साथ। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या आपको मालूम है कि ये वाला हिस्सा ऑलमोस्ट, ये जो हिस्सा है ऊपर लद्दाख और नीचे जम्मू एंड कश्मीर का, ये किया हुआ है पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई, जिसको पीओके बोलते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो इसलिए अभी प्रेजेंटली हमारा कंट्रोल नहीं है इन एरियाज़ के ऊपर, ओके, बट हैं तो हमारे ही पार्ट, इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, तो इसलिए हम बोलते हैं कि ये एरिया जो है ये इंडिया का है जो अफगानिस्तान के साथ टच हो रहा है। और ये कौन सा एरिया है? गिलगित बल्तिस्तान, ओके, ये अफगानिस्तान के साथ अपना बॉर्डर टच करता है यहाँ पे इंडिया, ओके। और यहाँ पे ये भी याद रखना कि स्मॉलेस्ट बॉर्डर लाइन है, यानी जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनमें से सबसे कम अगर हमारा किसी के साथ बॉर्डर टच होता है वो अफगानिस्तान के साथ होता है, और सबसे ज़्यादा अगर किसी के साथ बॉर्डर शेयर होता है वो बांग्लादेश के साथ होता है। ये भी आई होप क्लियर है। आपने दुरंद लाइन के बारे में अगर सुना होगा तो ये दुरंद लाइन ये है इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में। रेड क्लिफ हमने देखा ये किस किस के बीच में है, इंडिया और पाकिस्तान, और दुरंद लाइन किस किस के बीच में है, इंडिया और अफगानिस्तान। कहानी क्लियर, आगे चलते हैं। उसके बाद चाइना। अब चाइना के साथ देखते हैं कहाँ कहाँ पे टच करता है, ठीक है। तो ये चाइना ऊपर पूरा, ये पूरा का पूरा ऊपर चाइना है सारा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लद्दाख आ गया, हिमाचल प्रदेश आ गया, उत्तराखंड आ गया, फिर यहाँ पर सिक्किम आ गया, फिर यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश आ गया। तो ये सारे वो स्टेट्स हैं, वो यूनियन टेरिटरीज हैं जो चाइना के साथ अपना बॉर्डर टच करते हैं, ओके। तो कौन कौन से, लद्दाख आ गया, उसके नीचे हिमाचल आ गया, उत्तराखंड आ गया, सिक्किम आ गया और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अब चाइना के साथ अगर मैं बॉर्डर की बात करूं तो कौन सा बॉर्डर है, तो आपने मैकमोहन लाइन का अगर नाम सुना है तो मैकमोहन लाइन हमारी इंडिया और चाइना को सेपरेट करती है, ठीक है। उसके बाद नंबर आता है नेपाल का। तो नेपाल ज़रा देखते हैं नेपाल के साथ कौन कौन सी जगह टच हो रही है। तो यहाँ पे उत्तराखंड, काला पानी वाटर डिस्प्यूट भी इनके साथ ही है हमारा नेपाल के साथ। उसके बाद उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, यूपी, बिहार, और यहाँ पे थोड़ा सा ही दिख रहा है ये वेस्ट बंगाल का, ये जो ग्रीन कलर का एरिया देखो नीचे से वेस्ट बंगाल शुरू है ना, यहाँ तक ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर लेकर ये देखो यहाँ पर, तो इस तरह से वेस्ट बंगाल भी आ जाता है और सिक्किम भी आ जाएगा, ठीक है। तो उत्तराखंड, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, ये सब नेपाल के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। भूटान देखते हैं, भूटान, अब भूटान देखो, ये रहा भूटान यहाँ पे, और ये कौन कौन सा टच हो रहा है, सिक्किम टच हो रहा है, वेस्ट बंगाल टच हो रहा है, असम टच हो रहा है और अरुणाचल प्रदेश टच हो रहा है, ठीक है। सिक्किम, वेस्ट बंगाल, आसाम, अरुणाचल प्रदेश। और बांग्लादेश, बांग्लादेश के साथ सबसे लंबा बॉर्डर है हमारा। और बांग्लादेश के साथ कौन कौन सा टच हो रहा है यहाँ पर देखो, वेस्ट बंगाल आ गया पूरा ग्रीन कलर में, उसके बाद ये येलो कलर में त्रिपुरा आ गया, मेघालय आ गया हमारा, ठीक है, असम भी आ जाएगा, ओके। और यहाँ पर देख लीजिए ये मिजोरम पिंक कलर में ये भी आ जाएगा। वेस्ट बंगाल आ गया, असम आ गया, मेघालय आ गया, त्रिपुरा आ गया, मिजोरम आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद म्यांमार, म्यांमार या बर्मा इस साइड वाला ये जो आएगा ये वाला पोर्शन, ठीक है। तो कौन कौन सा टच हो रहा है ज़रा देखो, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ओके। मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ये किसके साथ टच हो रहे हैं? ये म्यांमार के साथ टच कर रहे हैं बॉर्डर। श्रीलंका की अगर हम बात करें तो श्रीलंका नीचे आप देख सकते हो, यहाँ पर क्या आ रहा है बीच में पल्क स्ट्रेट आएगा, ओके। तो पल्क स्ट्रेट इसको बोलते हैं जो श्रीलंका और किसके बीच में है, इंडिया के बीच में, और गल्फ ऑफ मन्नार भी यहीं पे है। मालदीव्स की अगर हम बात करें, ठीक है, तो मालदीव्स तो यहाँ काफ़ी नीचे आएगा, यहाँ पे दिखाया नहीं। तो मालदीव्स जो है वो एट डिग्री चैनल से सेपरेट होते हैं। तो हमारे जो लक्षद्वीप का जो पार्ट है, मिनिकॉय, लक्षद्वीप का पार्ट है, तो मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में आता है एट डिग्री चैनल, ओके। तो टोटल यहाँ पर कितनी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं इंडिया की जिनके साथ इंडिया जो है अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो देखो पाकिस्तान एक, अफगानिस्तान दो, चाइना तीन, नेपाल चार, भूटान पाँच, बांग्लादेश छः, म्यांमार सात, श्रीलंका आठ और नीचे मालदीव्स नौ। तो टोटल नौ कंट्रीज़ हैं जिनके साथ इंडिया अपना बॉर्डर शेयर करता है। इनमें से दो कंट्रीज़ हैं जिनके साथ मैरीटाइम बॉर्डर है, यानी कि समंदर के ज़रिए, जैसे श्रीलंका है और मालदीव्स है। और लैंड बॉर्डर यानी डायरेक्ट लैंड की कनेक्टिविटी जो है वो कितनी कंट्रीज़ के साथ है, सात कंट्रीज़ के साथ है। कहानी क्लियर। उसके बाद यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो जो आपको याद रखनी, ये तो हम आगे भी पढ़ेंगे। देखो जैसे कि टेन डिग्री चैनल है, अंडमान और निकोबार को सेपरेट करते हैं, ये आगे फिजिकल ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। एट डिग्री चैनल अभी मैंने बताया, मालदीव्स और लक्षद्वीप, और लक्षद्वीप में पर्टिकुलरली मिनिकॉय आइलैंड को सेपरेट करती है। और नाइन डिग्री चैनल फिर लक्षद्वीप और मिनिकॉय आइलैंड को सेपरेट करेंगे, इसको छोड़ो, बॉर्डर के पर्सपेक्टिव से पढ़ते हैं। यहाँ पर आपको क्या क्या याद रखना, एट डिग्री चैनल याद रखना, मिनिकॉय और मालदीव्स, दुरंत लाइन इंडिया और Afghanistan, Radcliffe line India और पाकिस्तान, ठीक है, मैकमोहन लाइन इंडिया और चाइना। इस स्लाइड में इतना ही याद रखना, ओके। और यहाँ पे क्या क्या याद रखना है, वाघा बॉर्डर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में पंजाब में है, ओके, पहले पाकिस्तान का करते हैं, उसके बाद रण ऑफ कच्छ इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ही है, गुजरात। उसके बाद लोंगेवाला इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ही है, कहाँ पे? राजस्थान में। ओके, हो गया। चाइना का देखते हैं, तो नथुला पास सिक्किम में, इंडिया और चाइना के बीच में, ठीक है। ये हो गया किसका? चाइना का। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, मैंने सब नहीं लिखे हैं, ठीक है ना। इसी तरह से मोरे इंडिया और म्यांमार के बीच में है, मणिपुर के अंदर। इसी तरह से हम देखें बांग्लादेश की बात करें, बांग्लादेश का छोड़ो, ये दूसरा वाला भी छोड़ दो, सिर्फ पाकिस्तान और चाइना का कर लो, ठीक है, नथुला पास तक कर लो, ये दूसरा वाला, ये म्यांमार वाला भी छोड़ दो, ठीक है। नेपाल का याद रखना, नेपाल का भी छोड़ दो, बस इतने काफ़ी हैं, ठीक है, इतने काफ़ी हैं। ओके, यहाँ पर भी देखो ये दिए हुए हैं, इसमें मैंने बताया वाघा बॉर्डर का एक कर लेना, नथुला पास का कर लेना, लोंगेवाला का भी कर लेना, ठीक है, ये रण ऑफ कच्छ भी याद रख लेना। उसके बाद और बस इतना काफ़ी है, ठीक है। तो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर Of India ये तो हमें नहीं पढ़ना, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो इसके बाद जो है यहाँ पर आपका नेक्स्ट टॉपिक शुरू हो जाएगा, और नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा आपका फिजियोग्राफी, ठीक है। तो पॉलिटिकल डिवीजन Of India हमने कर लिया है, ठीक है। फिजिकल डिवीजन जो है ये हम नेक्स्ट टॉपिक रखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम यही करेंगे, ठीक है। Thank you so much.